आखिर क्यों amrapali dubey अभी तक शादी नहीं की हैं? 36 साल की उम्र में भी nirahua के साथ फिल्मों में करती हैं खुलकर रोमांस। dinesh lal yadav nirahua के साथ amrapali dubey का क्या है संबंध? भोजपुरी इंडस्ट्री की एक ऐसी अभिनेत्री जो कि जब से भोजपुरी इंडस्ट्री में आई हैं तब से तहलका मचा रही हैं और इनके गाने हो या फिल्म सुपर डुपर हिट होता है। कभी सैड स्टोरी से रुलाकर तो कभी कॉमेडी से हंसाकर, कभी रोमांस का जलवा दिखाकर तो कभी एक्शन का पावर दिखाकर लोगों का खूब मनोरंजन करती हैं amrapali dubey. दोस्तों, भोजपुरी एक्ट्रेस amrapali dubey आज हर भोजपुरी दर्शक के दिलों में बसती हैं। हिंदी टीवी सीरियल से सितारों की दुनिया में कदम रखने वाली और पूरे भोजपुरी दर्शक के दिलों में बसने वाली amrapali dubey की कहानी बहुत ही दिलचस्प है। आपको बता दें कि amrapali dubey का जन्म 11 जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी को गोरखपुर में हुआ था। amrapali dubey के माताजी का नाम उषा दुबे है और पिताजी का नाम शैलेश दुबे है। amrapali dubey अपना ग्रेजुएशन मुंबई में स्थित भवन कॉलेज से की थी। amrapali dubey अपने फिल्मी करियर की शुरुआत हिंदी धारावाहिक रहना है तेरी पलकों की छांव में से की थी। उसके बाद सात फेरे, माइका, मेरे नाम करेगी रोशन और सहारा बन के प्रेत नाइट शो में भी नजर आई थी amrapali dubey. भोजपुरी इंडस्ट्री में अपने करियर की शुरुआत amrapali dubey 2014 में आए dinesh lal yadav nirahua की फिल्म निरहुआ हिंदुस्तानी से की थी और ये फिल्म सुपर डुपर हिट हुआ था और अपनी पहली फिल्म से ही भोजपुरी इंडस्ट्री में उनको अपना पहचान मिल गया। फिर उन्होंने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा और लगातार हिट पे हिट देती गई। और भोजपुरी में amrapali dubey लगभग जितने भी फिल्मों में काम किए हैं वो सुपर डुपर हिट हुए हैं। और अगर आप amrapali dubey के फैन होंगे तो आपको पता ही होगा कि भोजपुरी में amrapali dubey सबसे ज्यादा film jubilee star dinesh lal yadav nirahua ji के साथ की हैं। आप सभी को बता दें कि निरहुआ हिंदुस्तानी सुपरहिट होने के बाद dinesh lal yadav और amrapali dubey की जोड़ी लोगों को खूब पसंद आने लगी। इससे nirahua के साथ लगातार बैक टू बैक हिट फिल्में आने लगी और लोगों को भी इनकी जोड़ी अच्छी लगने लगी। nirahua के साथ फिल्म एवं गानों में खुलकर रोमांस करने और हर जगह उनके साथ दिखने की वजह से कई लोग इनके ऊपर तरह तरह के सवाल उठाने लगे और कुछ उल्टा सीधा पोस्ट करने लगे। लेकिन अभी हाल ही की बात आप सभी को बता दें कि अपनी आने वाली फिल्मों की शूटिंग करने amrapali dubey लंदन गई थी और वहां भोजपुरी के कॉमेडियन बीआईबी विजेंद्र सिंह ने इनका इंटरव्यू किया था, जिसमें उन्होंने यह पूछा था कि amrapali dubey और dinesh lal yadav nirahua का क्या संबंध है और इसका जवाब amrapali dubey बड़ी शालीनता से दी थी। amrapali dubey ने कहा कि मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं nirahua जी, जिन्होंने बहुत सपोर्ट किया है। जब मैं इस इंडस्ट्री में नई थी तब उन्होंने ही मुझे काम दिया था और मेरे साथ मेरे हर सुख दुख में साथ दिए हैं और मेरी जनता से अपील है कि इस रिश्ते का गलत मतलब ना निकाला जाए। साथ ही उन्होंने शादी के सवाल पर कहा था कि कोई अच्छा लड़का मिल जाए सीधा साधा और सिर्फ मुझसे प्यार करने वाला तो मैं उनसे शादी कर लूंगी। तो ये थी amrapali dubey की कहानी। और आपको dinesh lal yadav nirahua और amrapali dubey की जोड़ी कैसी लगती है और आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।